हेलो दोस्तो मैं महम्मद श्वाइब आज का हमारा नया टॉपिक सुप्रारीनल ग्लैंड और एड्रीनल ग्लैंड वा दो टॉपिक और एक नाम तो हम इसके जर्नल फीचर माइक्रोइसकोपिक फीचर और वगारा वारा फंक्शान रिलेटेड हार्मोन सब देखेंगे इसी ल सबसे पहली चीज जो है यह हमने इनकी लोकेशन बताई अब बात करते हैं सुप्रारीनल ग्लैंड और एड्रीनल ग्लैंड यह दोनों अलग-अलग ही है या एक ही है अगर एक है तो इनका नाम अलग-अलग क्यों है तो सुप्रारीनल ग्लैंड जो है अमारी वो प्रेजन्ट होती है कहां किडनी के सुपीरियर पोल पे तो इसे बोल दिया गया सुप्रारीनल रीनल जो है वो किडनी को बोलते हैं तो सुप्रा तो भी इसी इसी लिए इसका दूसरा नाम एड्रीनल ग्लैंड रखा गया, तो यही है सुपीरियर ग्लैंड, सुप्रारीनल ग्लैंड आर पेर्ड ओर्गन, लाइ नियर दा सुपीरियर पोल ओफ दे किड्नी, इन दे अब्डॉमेन, इन मैनी एनमल, दे डू नोट ओक्यूप असुप्रारीनल पोजीशन बट लाइ नीर दा किड्नी देर्फोर, कॉल्ड एड्रेनल ग्लैंड, अब जो ग्लैंड है, इनकी दो फंक्शनल पार्ट है, पहला कॉटेक्स दूसरा मेडूला, कॉटेक्स यलो सुपीरियर पार्ट होता है, मेडूला जो होता है, वह होगा क् ब्राउन डीप पार्ट तो दा ग्लैंड इसमेड फंक्शनली डिशनेक पार्ट येलो सुपरफीशियल पार्ट कॉल्ड कॉइटेक्स एंड रैडिश ब्राउन मेडूला दो वॉल्यूम अफ कॉइटेक्स हो जाएगा वो दस घूना बड़ा होता है किसे मेडूला से कॉइट cortex और मेडूला अलग-अलग होते हैं दूसरे से फंक्शन में मॉर्फोलाजिकल करेक्टरिस्टिक में और डिव्लमेंट के तुरू अब करते हैं माइक्रोस्कोपिक फीचर देखने पर तो माइक्रोस्कोपिक अगर फीचर से देखते हैं तो सबसे पहले हम कोर्ठेक्स को यह कोर्टेक्स के बात करते हैं आतिक्षी च्पार अी लेक्ष्यमें तो देखने है जोना, tenants गिलमंरbleus, ग्रणालोस, फेशिकुलेटरी और रेटिकुलेटिरिसु घ embargo, ऑजोना ग्लोमेरूलोस जोना फेशिकुलेटि और रेटिकुलेरिसु तो इसको यात कर सकते हैं, जिए व्याद कर सकते हैं, जिए ट्रिक है। दज सेल एन अडेनल को टेक्स थायव दा टिपकल इस्टेक्च चरी स्टरॉयट सेइकरी इंग से दि दून ओट स्टोर्ड दा सक्रीटिक प्रोडिक्ट यह जो सेल होती ही यह स्टोर नहीं करते हैं सक्रीटिकिक कौ बट जरूरत पढ़ने पर सेक्रीट करते हैं ऑब बात कर अपने हैं एक एक discuss करने का Jonah Glomerulusa, Jonah Glomerulusa it is the outermost layer, ये जो है one-fifth part cover करेगी, cortex का Jonah Glomerulusa, one-fifth करेगी, Fasicularis ये 1 5th करेगी Fasicularis 3 5th करेगी Reticularis 1 5th पार्ट कवर करती है तो अब देख जोना Glomerulosa ये 1 by 5 पार्ट कवर करेगी Outermost layer होगी U-shape का arrangement इसमें देखने को मिलेगा जबकि Glomerulosa 1 by 5 Fasicularis 3 upon 5 Reticularis 1 by 5 कॉटेक्स का कवर करती है When the light microscope The cell of the Jonah Gromerulosa Has seen small polyhedral or columnar With basophilic cytophiline staining nuclei ये जो produce करते हैं कौन सी Mineralocorticoid hormone जिसमें aldosterone और deoxycorticoistron आएगा ये influence करते हैं Mineral है तो water को balance करेगा Electrolite and water को balance करेगा body में Secretion of aldosterone Influence होगा by renin secreted by GMG cell GMG मतलब juxtaglomerular cell कहां पर प्रेजेंट होती है Of the kidney The secretion of hormone By the Jonah granulosa Appeate largely independent Of the hypofasis cerebris अब हम बात करते हैं Jonah fasciculata का ये जो होता है Middle part है Middle layer है 3-5th cover करेगा Cortex का Arrange रहेगा State columnar में Two cells Thick right angle of the surface Light microscope से देखने पर ये जो है Polyhydral And basophilic cytoplasm And fascicular nuclei दिखेगा ये rich होते हैं Lipid में Fasciculata very rich in lipid With routine staining method With routine staining method में Lipid eye dissolve हो जाएंगे किस में Given the cell जब lipid dissolve हो जाएगा तो ये impati हो जाएगा Impati को दूसरा नाम Veculotid बोलते हैं Appearance Because their Veculization The cells are also called Spongiocyte These cells also contain Considerable amount of vitamin C ये हार्मोन कौन सा निकालता है Produce करेगा Glucocorticoid इसमें Cortisone And cortisol आएगा These हार्मोन Wide spread Effect Including Carbohydrate And protein की Metabolism Help करेगा Appear होगा Decreased antibody Anti-inflammatory effect Jonah fasciculata Also Produce Small amount of DHA Dihydro Ippihandroshtron Which is An androsan Jonah reticularis की बात करते हैं The inner Jonah reticularis The inner one-fifth cortex Is called Jonah reticularis Made of Jonah reticularis It is called reticularis Because it's made of Cod of branch The cell in layer Is smaller More acidophilic Light microscope Se देखने पर Reticularis See in similar Jonah fasciculata But lipid Contained in less The cytoplasm Is synophilic EM से फिर से देखने पर Cortex Abandoned smooth इसमें जो है Smooth Endoplasmic reticulum Present होगा The golgi complex Is best developed Golgi complex The best तरीके से Development जो होगा Jonah fasciculata में मिलेगा Mitrocondia are elongated And glomerulus Spherical in Fasciculata And The unusual With tubercle system Produce Some glucocorticoid ये से में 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 ली Sex हार्मोन And sex हार्मोन में के Estrogen and Androgen Produce करें Suprarenal medulla Both functionally And embryological The medulla of suprarenal gland Distinct from cortex Function जो होगा वो Symphatic ganglion With post ganglionic Symphatic cell Without exon And endroid इसमें क्या Basically Chromafin cell Present होगी Chromafin cell ये क्या है कुछ और नहीं डराइड होगी कहां Neural Crest से Chromafin cell Columnar Or polyhydral Safe की होगी Electron Microscope से देखने पर Adrenal Medulla Contain Abundant Granular Indoplasmic यहां पर भी RER मिलेगा Prominent Golgi Complex Also contain Membrane Bond Secretory Vesicle In some cell Vesicle are small And electron dense In other They are large Not so dense It contrast Suprarenal Cortex The medulla Is not essential For life Of As its function Can be performed Other Chromafin tissue Chromafin Chromafin Cell Secrete Non-Adrenaline Non-Norepinephrine And epinephrine And epinephrine And epinephrine Adrenaline Into the blood Blood This secretion Take place mainly At the time When we are in stress In stress In stress In condition Fear or anger And result in Wide spread effect Similar to those Stimulation of the Symphatic nervous system What will happen What will happen Heartbeat To increase Blood pressure To increase Suprarenal Medulla Control By splenic nerves से तो यह हमारा आज हमने कवर कर लिया पूरा अपना मैडूला तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए टाटा